हेलो दोस्तों, आज हम जानने वाले हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा चीज़ जिसकी जिज्ञासा हर किसी के मन में रहती है। आप लोगों ने मेले वेले में, बड़े से मेले वेले में, जैसे गोविंद साहब हो गया और जगह के मेले में आपने एक मौत का कुआँ देखा होगा। मौत का कुआँ जो काफ़ी ऊंचाई पे रहता है या फिर उसे कहीं कहीं पे गहराई में भी बना देते हैं और उसके अंदर बाइक लेके क्या करते हैं, राउंड करते हैं, बाइक चलाते रहते हैं और चार चक्के चलाते रहते हैं। तो मैं बताऊं, इससे बेहतर है कि आप देख ही लो खुद ही, देखिए किस तरह से चला रहा है। चलिए देख पा रहे हैं आप ये वीडियो, देखिए किस तरह से घुमा रहा है, लेकिन कहीं पे इन्हें डर तक नहीं लगता कि ये गिर जाएगा, कैसे क्या होगा, इतनी स्पीड से ये इस गाड़ी को घुमा रहे हैं। तो बात ये आती है कि हर कोई इसे कर सकता है क्या? हाँ, हर कोई कर सकता है। प्रैक्टिस चाहिए और थोड़ी सी जानकारी चाहिए कि कैसे ये होता है। तो मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि आखिर ये मौत के कुएं में जो बाइक वगैरह चलती हैं ये गिरते क्यों नहीं है, ठीक है। तो देखिए, एक इसका तात्पर्य ये है कि एक फार्मूला होता है जिसे क्रांतिक चाल हम कहते हैं। क्रांतिक चाल, velocity of critical, critical value, क्या क्रिटिकल वैल्यू जिसे हम कहते हैं क्रांतिक चाल, क्रांतिक चाल यानी मिनिमम कुछ चाल्स होती हैं जिसके फार्मूला होता है वीसी, वेलोसिटी सी क्रिटिकल, यानी क्रिटिकल वैल्यू, क्रांतिक चाल होता है under root R into G, under root R into G. R आपकी त्रिज्या होती है, रेडियस, जी आपका ग्रेविटी होता है, फोर्स, किसी भी चीज़ को पृथ्वी अपने तरफ किस स्पीड से खींच, जैसे मैं इसको अभी यहाँ पे छोड़ दूँ, ये नीचे गया तो पृथ्वी इसको खींच रही है अपनी तरफ, तो जो पृथ्वी आपको खींचती है ये आपको जी का मान होता है 9.8 मीटर पर सेकेंड, यानी एक सेकेंड में 9.8 मीटर वो खींच देता है नीचे, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और होता है, आप इसको मैक्सिमम आप 10 मान के चल सकते हो, क्योंकि पॉइंट टू कहीं कहीं पे ग्रेविटी कम होती है, कहीं कहीं पे ग्रेविटी थोड़ा सी ज़्यादा हो जाती है, तो आप इसको 10 मान के चल सकते हो, 10 मीटर पर सेकेंड। यानी अब ये तो कांस्टेंट वैल्यू है, वेलोसिटी निकालने का ये तो कांस्टेंट वैल्यू है, कितना होगा डिपेंड किस पे करता है, रेडियस पे, त्रिज्या पे, इसकी त्रिज्या क्या होगी, तो यानी कुल मिला के खेल उसकी त्रिज्या और स्पीड पे, यानी कितनी स्पीड से उस बाइक को चलाया जाए कि वो गिरे ना, ठीक है। तो उसकी त्रिज्या पे डिपेंड करता है। त्रिज्या का मतलब समझते हो, जैसे आप देखेंगे मौत के कुएं में से गोलाई रहती है, अच्छा कुछ गोलाई तो रहती है लेकिन कुछ इस प्रकार से रहता है, जैसे आप शंकु देखे हो, शंकु ये कुछ इस प्रकार से रहता है, ऐसे उल्टी बाल्टी की तरह, ठीक है। तो ये इसे घुमावदार रहता है, तो इसकी ये जो पॉइंट है, मैं इसको उठा के यहाँ कर लूँ, ये सर्किल हो जाता है और ये पॉइंट जो है पूरा का पूरा ये रेडियस होता है। ये क्या होता है, रेडियस त्रिज्या। अगर इसको मिला देंगे तो डायमीटर बन जाता है, यानी ये त्रिज्या जितनी ये दूरी है इसे हम क्या कहते हैं, त्रिज्या।
तो हम ये कह सकते हैं कि ये जितना है इसके ऊपर डिपेंड करता है कितना इसका एरिया है, कितना बड़ा उसको बनाया गया, उस हिसाब से हम इसको ट्राई करते हैं। चलिए मान लेते हैं एक मौत का कुआं है, उसकी त्रिज्या क्या है, पाँच मीटर, ठीक है, क्या है, पाँच मीटर, इतना क्लियर है, यानी उसका जो रेडियस है वो पाँच मीटर। तो चलिए हम देखते हैं अगर पाँच मीटर रेडियस का मौत का कुआं बना है एकदम ऊपरी सिरे में, देखिए हम एकदम ऊपरी सिरे को लेके चलेंगे, क्यों, क्योंकि नीचे क्या होता है, कम होता है, नीचे पतला होता है, ऊपर बड़ा होता है। तो अगर हम ऊपर के एरिया को मेजर कर लेंगे तो वो स्पीड सबसे ज़्यादा होगी, तो नीचे कम ज़्यादा होगा उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि आपके मन में एक डाउट होगा सर ऊपर का आप निकालें नीचे तो रेडियस कम होगा, तो वहाँ पे कुछ अलग वेलोसिटी होनी चाहिए। तो एक बात बताओ, जब मैक्सिमम वेलोसिटी हमें मिल गया कितना होना चाहिए, तो नीचे तो उससे कम ही होगा, तो उस हिसाब से हमारा हो सकता है। तो चलिए देखते हैं। तो रेडियस हमने क्या ले लिया इस मौत के कुएं का, पाँच मीटर। तो फार्मूला निकालते हैं, critical value of under root R into G, R की वैल्यू कितनी है, पाँच इंटू जी कितना है, अभी के लिए हम नाइन पॉइंट एट ही मान के चलते हैं, जो कांस्टेंट होता है, आप दस मान सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। तो चलिए V C equal to under root पाँच से इसमें गुणा करेंगे पाँच चालीस, पाँच नौ पैंतालीस, पाँच चालीस, पाँच नौ पैंतालीस, उनचास, और एक अंक पे दशमलव, यानी नौ दशमलव आठ गुणे पाँच करेंगे तो चार सौ नब्बे आएगा, एक अंक पे दशमलव लगा देंगे थी उनचास। अब दशमलव के बाद जीरो का कोई मतलब नहीं रह जाता, ठीक है। अब ये आ गया क्या, अंडर रूट उनचास। आपको पता है अंडर रूट उनचास की वैल्यू क्या होती है, सात, सात मीटर पर सेकेंड। अच्छा, इसको निकालने का तरीका ये है, जिनको नहीं आता मैं बता दूं, आप लासा निकाले हो तो आप लासे के हिसाब से निकाल देखो, सात से कटेगा सात बार, सात से उनचास, फिर सात से एक बार, ये सात इंटू सात, पेयर लगाओ, जोड़े में से एक निकाल लो, सात, ये इसका आंसर हो जाता है। तो यानी अगर हम सात मीटर पर सेकंड की स्पीड से गाड़ी को चलाएं तो वो नहीं गिरेगा, तो वो नहीं गिरेगा। कहने का मतलब ये है, अगर मौत के कुएं का रेडियस त्रिज्या पाँच मीटर है तो हम उसे सात मीटर पर सेकंड यानी एक सेकंड में सात मीटर की स्पीड से अगर हम चलाएंगे तो वो बाइक गिरने वाली नहीं है, कोई भी चीज़ हो। क्लियर है? चलिए, तो आपको समझ में आ गया। मैं एक वैल्यू और लेता हूँ, मान लो यहाँ पाँच है, अगर मैं दस ले लेता, क्या ले लेता, दस, रेडियस क्या ले लेता, दस। तो एक बात बताओ, अगर मैं दस यहाँ पे लेता तो वैल्यू मेरी किसकी चेंज होती, केवल आर की। आर की वैल्यू क्या हो जाती, दस मीटर इंटू जी, वो तो कांस्टेंट, ये क्या है, कांस्टेंट है। तब ये कांस्टेंट रहेगा तो वी और सी क्रिटिकल वैल्यू जो होगा दस से इसमें गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा अट्ठानवे, दस से गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा अट्ठानवे। क्यों? क्योंकि दस से करेंगे तो नौ सौ अस्सी आएगा, तो एक अंक पे दशमलव लगाएंगे तो ये इस तरह से बन जाएगा, तो हमारा ये अट्ठानवे। अभी भी रूट पड़ा है ऊपर, अभी भी क्या है, रूट पड़ा है। अब ये जो आपकी वैल्यू आ गई रूट नाइन्टी एट, यानी अट्ठानबे मीटर पर सेकेंड कम से कम होना चाहिए, ठीक है, अट्ठानवे मीटर इसका कम से कम होना चाहिए। तो ये रूट की चीज़ें आप नहीं निकाल सकते हो, हम समझ सकते हैं, जो बच्चे पढ़े वो निकाल सकते हैं आराम से इसकी वैल्यू, ठीक है। तो इस तरह से आप कर सकते हो। जैसे मान लो अगर मैं इसको टेन मान के चलता हूँ, क्या मान के चलता हूँ, टेन। मान लो वेलोसिटी कहीं पे कम है, इसको मैं टेन मान लेता हूँ, टेन हो गया। अब ऐसी कंडीशन में क्या होगा, टेन टेन जा हंड्रेड, यानी दस दहा में सौ। अब ये अंडर रूट टेन की जो वैल्यू निकल के हमारी आएगी, एलसीएम जब इसका निकालेंगे वर्गमूल, तो इसका आ जाएगा दस, दस मीटर पर सेकेंड। यानी अगर इसकी त्रिज्या दस है, इसकी त्रिज्या दस है और उसको हम दस मीटर प्रति सेकंड की स्पीड से चलाएंगे तो बाइक नहीं गिरेगी। समझ में आया? यानी मौत का कुआं जो चलता है क्रिटिकल वेलोसिटी पे चलता है। आपको करना क्या है, उसकी त्रिज्या पकड़ लेनी है, कितनी गोलाई है उसका आधा, ठीक है, वो आप निकाल लो। निकालने के बाद ग्रेविटी से आप दस याद कर लो, नौ दशमलव आठ नहीं याद होता, आप दस याद कर लो, दस मीटर पर सेकंड पृथ्वी अपनी तरफ किसी चीज़ को खींचती है, ठीक है। तो उससे इसकी त्रिज्या में मल्टीप्लाई करके उसका स्क्वायर रूट वर्गमूल निकाल लो, मान आपका आ जाएगा, ठीक। जैसे एक क्वेश्चन मैं और लेता हूँ, मान लो मैंने कहा इसकी जो वैल्यू है इसको मैं ले लेता हूँ सौ ले लेता हूँ, क्या ले लेता हूँ, एक हज़ार ले लो, चलो क्या ले लिया मैंने, एक हज़ार। अब एक बात बताओ, ये एक हज़ार मीटर हो गया इसकी त्रिज्या, तो वेलोसिटी क्या निकलेगी, अंडर रूट आर, आर क्या है एक हज़ार गुणे रेडियस नौ दशमलव आठ या दस रख लो, गुणा करेंगे क्या आएगा, दस हज़ार आ जाएगा, एक जीरो बढ़ जाएगा। अब इसका स्क्वायर रूट निकालेंगे क्या आएगा, सौ आ जाएगा, यानी क्रिटिकल वैल्यू क्या हो जाएगी, हंड्रेड हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया मौत के कुएं में जो गाड़ियाँ वाड़ियाँ चलती हैं वो गिरती क्यों नहीं है। क्लियर है? तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।